आज का वीडियो आप सबको बहुत जादा पसंद आने वाला है क्योंकि आज मैं आपके साथ में शेयर कर रहे हूं एक अमेजिंग फेशल जिसको कि आप गोल्ड फेशल भी बोल सकते हैं और जो इसका में इंग्रीडियंट है वह है हल्डी याने टर्मरिक और एक चीज मैं आपको क्लिय कर दूँ आप कोई सी भी हल्डी यूज कर सकते हैं लेकिन एक चीज का ध्यान रखें अगर आप कस्तूरी हल्डी यूज करेंगे तो वह बहुत अच्छी होगी आपके स्किन के लिए या फिर अगर घर पर बनी अगर आप यह बहुत से लोग पूछते हैं जब भी मैं किसी भी फेस्पैक पे टर्मरिक आड गरती हूँ तो आप मैं से बहुत से लोग पूछते कौन सा टर्मरिक यूज करना है तो आज मैंने क्लिय कर दिया या तो आप कस्तूरी तर्मरिक यूज करेंगे जो स्पेशली या रसाम मेरी मम्मा घिंचे बीधिया फिरी नग जबस के इस बैसे हां और भाहना उए करना उब पहरता हैं आपको अचानक से दूप में नहीं जाना चाहिए क्योंकि वह आपके सकन के लिए कहीं नहीं हामफुल होता है और हल्दी थोड़ा सा येलोनेस आपके सकन में छोड़ कर जाती है इसलिए इससे करने का जो बेस्ट टाइम है वो रात को है और मैंने भी कल रात में ये फेशिल क्या था और अभी सुबह सुबह मैं इंट्रोड़क्शन शूट कर रही हूं और अभी जास में सोकर उठी हो एक गंटे पर इसलिए मेरी आइस भी थोड़ी सी स्वेल दिख रही होगी आपको और नो मेकप है कोई मेकप नहीं है और मेरे जो स्किन है उस पर जो ग्लो है वाप देख सकते हैं बहुत ही अच्छा मतलब जैसे आप ये फेशिल कंप्लीट बहुत अच्छा लगेगा तो चलिए देखते हैं अब फेशिल सबसे पहले हमें चाहिए टर्मरिक याने हल्दी हल्दी की एंटिसेप्टिक प्रॉपर्टी स्किन के लिए बहुत अच्छी होती है इसकिन की जो भी प्रॉब्लम हो चाहिए अच्ने हो पिंपल्स हो ओपिन जो भी प्रॉब्लम होती है हर चीज को ट्रीट करने के लिए हल्दी बहुत अच्छी होती है अब सबसे पहले फेशिल के फर्स टैप के लिए हम बनाएंगे क्लिंजर जिसके लिए मैंने आ लिया है कच्छा दूद दो चमच उसमें मैं डाल रही हूँ चुटकी भर हल्दी और कच्चा दूद बहुत अच्छा होता है फेस को क्लीन करने के लिए फेस में जितनी भी डर्ट होती है अगर डर्ट इंपूरिटी जो है वो डीपली आपके पोर्स में बैटी होई है तब भी ये जो कच्चा दूद या रो मिलक होता है ये बहुत ही अच्छे से उन कि अपואלी मितलब रवाय दर्स इंग जरह सें मलें और होगा थोड़ी सी हल्दी को जो hicpu कर चाले एक अझ्य। एक जिक smaller स्कुन्ट धालना है नहीं जी इस नहीं है भuw पोनिया है कच्छे दूद की आप चाहें तो यहां कच्छे दूद की जगे रोज वॉटर या फिर नॉर्मल पानी भी यूज कर सकते हैं ताकि यह जो हमारा स्क्रब है इसका जो टेक्ष्य है वो प्रॉपर है इसलिए हमने यहां पे बिल्कुल थोड़ा सा कच्छा दूद आड़ किया ह अब इन सारे इंग्रीडियंट्स को अच्छे से मिक्स कर दे और यह जो हमारा स्क्रब है यह रेडी है अब इस स्क्रब को अपने फिंगर टिप्स में लेकर के अपने फेस पर अच्छे से अपलाई करें और बिल्कुल जेंटली मसाज करें और जहां जहां ब्लाक हेड्स हो जो कि बहुत सारी skin problems से लड़ती है overall यह जो scrub था यह बहुत जादा अच्छा था अब इसके बार आपको एक towel को गरम पानी में dip करके उससे अपने face में steam लेनी है और same towel से आपके face में जो scrub है उसे पहुंचना है इससे आपके pores जो है वो open होंगे impurities निकलेंगे blackheads whiteheads निकलेंगे और आप चाहें तो गरम पानी का towel यूज़ करने के जगे आप direct steam भी ले सकते हैं वो और भी अच्छा होगा मैं steam इसलिए नहीं लेती हूं वीडियो के दौरान क्योंकि वो थोड़ा सा मैसी हो जाता है अब हम बनाएंगे massaging cream और massaging cream बनाने के लिए मैं यहां पर ले रही हूं curd यह curd मैंने घर पर बनाया है बिल्कुल creamy सा curd है और इसके बाद हम इसमें आड करेंगे haldi याने turmeric और फिर at last मैं इसमें आड कर रही हूं almond oil यह sweet almond oil है वाद्ट प्योर almond oil है आप चाहें तो इसकी जगे olive oil भी यूज कर सकते हैं जैतून का तेल मैं यहां यूज कर रही हूँ बादाम का तेल अब इन तीनों ingredients को बिल्कुल अच्छे से mix करें और cream का texture दे दें से और यह हमारी massaging cream ready है cream को अपने fingertips पे ले करके अपने face पर लगाएं और इससे अपने face को massage करें और जब आप यह process करेंगे तब आपको इतना ज़ादा अच्छा लगेगा बहुत ज़ादा relaxing process है यह जो cream हमने बनाई है यह skin को बहुत अच्छे से soothe करती है और जितने भी ingredients हम यहां यूज कर रहे है curd हम सबको पता है आपके skin में जितनी भी tanning होगी उसे हटाएगा skin को बहुत अच्छा texture देता है hydrate करता है और uplift भी करता है आपके skin को अगर आपको wrinkles की problem है या फिर अगर आपको ऐसा लगत लूज है तो यह process आपके लिए बहुत जादा must है और बहुत relaxing process है यह तो करीब चार से पार्च मिनिट के लिए आप अपने face को massage दे और फिर उसके बाद आप normal पानी से अपने face को wash कर सकते हैं अब हम बनाएंगे face mask उसके लिए हमें लेना है बिल्कुल थोड़ा सा basin आदे चम्मत से यह बिल्कुल golden face pack जैसा बनाना है और इसमें हमें कुछ भी जादा runny या जादा liquidy नहीं चाहिए इसलिए इसमें आप honey की जो amount है वो जादा रखे ताकि यह जो पूरा pack है यह honey की help से ही बने और फिर इसमें बिल्कुल थोड़ा सा आप दूद आड़ कर दे और दूद नहीं आड़ करना है आपको तो आप इसके जागे rose water भी आड़ कर सकते हैं mix करें mix करें और यह देखिए आपको कितना beautiful सा face pack अब इस pack को अपने face पर लगाएं और इसे आप 15 minutes के लिए अपने face पर बिना किसी tension के छोड़ दें और आपको जो भी काम निप्टाना है वो आप आराम से निप्टाएं 15 minutes के बाद अप अपने face को normal पानी से wash कर ले और normal पानी से wash करने के बाद में एक बहुत important step होता है कभी भी facial या clean up करने के बाद अपने face में toner लगाएं and then after जो भी moisturizer या cream आप लगाते हैं वो लगाएं और ये आपका facial का जो step है ये complete होता है वीडियो पसंद आया है तो आपको पता है आपको क्या करना है इसे like करना है इसे share करिए अपने friends के साथ अपनी family members के साथ जिसके भी आप care करते हैं उसके साथ और अगर आप मेरे चानल पर यूँ है तो मेरे चानल को subscribe करना बिलकुल भी न भूले ताकि यह से अच्छे अच्छे वीडियो आप देखते रहें next video में मिलते हैं बाई बाई